यह बात शायद आपको मालूम ना हो लेकिन बॉलिवोर के स्टार्ड्स को स्ट्रगर यहाँ पर तता के नेम फेम की बजह से काफी जादा बुरी तरीके सिखनी पड़ती है उस स्टार्डम को मेंटेन करने के लिए उस स्टेटर्स को मेंटेन करने के लिए हास कर अगर वॉलिवोर में पहचान बनानी हूँ खैट सनी दियोल के बेटे के साथ ऐसा हुआ होगा किसी ने तो यह सोचा भी नहीं था जी हाँ अपने पिता सानी देवल की वजह से करन देवल के साथ जयाती हुई है इस तरह की खबरे आई थी सच्चाई क्या है चलिए आपको बता दे दरसल करन देवल जिन्होंने फिल्म पल पल दिल के पास किज़री है साल पहले बॉलिवूड इंडस्ट्री में कदब रहा यह फिल्म पूरी तरह से फ्लॉप रही लेकिन धरमेंदर के पोते करन देवल के लिए क्या आपको मालूम है सानी देवल और पुजा देवल जो बहुत एकसाइटेट थे अपने बच्चे को लेकर काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा है जी हां दरसल दूसरी शादी हेमा मालिनी के साथ धरमेंदर की दूसरी शादी की वचह से परिशानी सनी देवल के बेटे करन देवल को जेलनी पड़ी है सनी देवल के बेटे कहलाने को लेकर जियाओन होने कहा था इस बारे में कि सनी देवल का बेटा होने की कारद मानसिक और अड़े group से वह बहुत तनाव में रहे हैं पिता को लेकर करन का कहना है कि बहुत बुरी उनकी स्कति रही है स्कूल की उनकी पहली याद तक की है जब first grade में वो थे और sports classification चल रहा था और उन्हीं रेस में हिस्सा लेना था कुछ बड़े लड़के वहाँ थे जहां वो खड़े थे और सबने घीर कर उन्हें कहा था कि सनी देवल के बेटे हो यकीन नहीं होता है लड़ भी नहीं सकते तुम्हारे में तो था कबी नहीं बहुत इंबराइस हुए थे करनदेवल अपने पिता की वाचा से उन्होंने कहा था कि मैं बहुत इंबराइस्ट हुआ था काफी सीजें ऐसी होती है जिसका सामना रेल लाइफ में स्टार केट्स को करना पड़ता है करन देवल के साथ भी ऐसा हुआ था नेक्ष्ट तो नाइन न्यूज़ूम से त्रिप्तिक रिपोर्ट